नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा. इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि इसोमैक टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है. इसोमैक टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और इसोमैक टैबलेट की वज़स से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं? इसोमैक टैबलेट पेट में उत्पन होने वाले एसिड की मात्रा को कम करती है. इसोमैक टैबलेट का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनन पर, बदहजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर इसोमैक टेबलेट का उपयोग किया जाता है। Isomac Tablet को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़ा से होने वाले Side Effects को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है. जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़ा से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है. इसलिए इन Side Effects को रोकने के लिए भी आपका Dr. Isomac Tablet को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है. ज्यादा तर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य Side Effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है. इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये Side Effects ना हो. इसलिए आपका Dr. Isomac Tablet को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है. इसके अलावा Isomac Tablet का उपयोग कुछ Medical Conditions जैसे Gastric Ulcer, Acid Reflux और Jolinger Ellison Syndrome को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है. Jolinger Ellison Syndrome एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है. Isomac एक Brand Name है. Isomac Tablet के अंदर Salt Composition Isomac Prasol होता है. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले. अब हम डिसकस करेंगे कि Isomac Tablet की वज़े से क्या Side Effects हो सकते हैं. वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Isomac Tablet की वज़े से कोई Side Effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट में Isomac Tablet की वज़े से कुछ सामान्य Side Effects हो सकते हैं. जैसे पेट में दर्ध, पेट से गैस निकलना, मुं में सूखापन, सिरदर्ध, शरीर की मासपेसियों या जोरों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं. इसके अलावा Isomac Tablet की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं. लंबे समय तक Isomac Tablet का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक Isomac Tablet को लेने से शरीर में वितामिन C, वितामिन B, 12, कैलशियम, आईरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती हैं. इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना Isom Isomac Tablet को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए. लंबे समय तक या दिन में कई बार Isomac Tablet को लेने से ऑस्कियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है. ऑस्कियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्डिया बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है. Isomac Tablet की वज Tablet को ले रहे हैं. तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए. ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके. या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवत भरपूर मात्रा में करना चाहिए. और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे की Isomac Tablet को कैसे लेना recommended होता है. 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर Isomac Tablet को दिन में एक बार और सुबह खारी प बजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको Isomac Tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए. अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं Isomac Tablet को ले सक करती है या नहीं. वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Isomac Tablet का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है. लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Isomac Tablet को लेने की सलाह दे सकत तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका इसो मैक टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.